Hindidecoded चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, रश्मि रथी का अर्थ है सूर्य किरण रूपी रथ का सवार। उन्नीस सौ बावन में प्रकाशित रश्मि रथी खंड काव्य रामधारी सिंह दिनकर द्वारा रचित है। रश्मि रथी का कर्ण एक पौराणिक पात्र है, जिसे कवि ने युग चेतना के अनुरूप ढाला है। कर्ण महाभारत का प्रमुख पात्र है, पर उन्होंने इस पात्र को चित्रित करते समय अपनी मौलिक उद्भावनाओं का आश्रय लिया है। महाभारत में कर्ण को त्यागशील, पुरुषार्थी, दानवीर आदि गुणों से चित्रित किया है, पर रश्मि रथी में कवि ने इस चरित्र को अपनी मौलिक उद्भावनाओं का सहारा दे लेकर उज्जवल और विश्वसनीय बना दिया है। कवि स्वयं कर्ण के चरित्र के संदर्भ में अपनी इस पुस्तिका की पुस्तक की भूमिका में कहते हैं, कर्ण के चरित्र से उद्धार की चिंता इस बात का प्रमाण है कि हमारे समाज में मानवीय गुणों की पहचान बढ़ने वाली है। कुल और जाति का अहंकार विदा हो रहा है। आगे मनुष्य उसी पद का अधिकारी होगा जो उसके सामर्थ्य से सूचित होते हैं, उस पद का नहीं जो उसके माता-पिता या वंश की देन है। तो दोस्तों, आज के अध्याय में हम रश्मि रथी खंड काव्य में रचित कर्ण के चरित्र को जानेंगे और चर्चा करेंगे कर्ण का चरित्र चित्रण। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपना आज का अध्याय और जानते हैं इस पौराणिक चरित्र कर्ण के विषय में कुछ महत्वपूर्ण बातें। कर्ण रश्मि रथी चरित्र प्रधान खंड काव्य का प्रमुख पात्र ही नहीं है, अपितु नायक भी है। इस काव्य की कथा वस्तु इसी पात्र के चारों ओर घूमती है और प्रत्येक पात्र, चाहे वह कूटनीतिज्ञ श्री कृष्ण ही क्यों ना हो, कर्ण का गुणगान करते हैं। दोस्तों, अब हम जानते हैं कर्ण की मुख्य चारित्रिक विशेषताओं। सबसे बड़ी वो एक कुमारी अवस्था की संतान है, यानी कि कुंती जब कुंवारी थी तब वह उनके उत्पन्न हुआ था। कर्ण कुंती के उस समय उत्पन्न हुआ था जब वह कुमारी अवस्था में थी, लेकिन फिर लोक लज्जावश उसने उसे एक संदूकची में बंद कर धारा में बहा दिया और धारा में बहते आए इस बालक को एक साथी दंपति ने पाला पोसा। देखा जाए तो कर्ण क्षत्राणी पुत्र था, पर क्योंकि उसका पालन पोषण सूत के यहाँ हुआ इसलिए उसे सूत पुत्र कहा जाने लगा। दोस्तों, कर्ण का दुर्भाग्य यह है कि उसकी माँ कुंती उसे पहचान कर भी यह नहीं कह पाई कि वह उसका बेटा है। आकर्षक व्यक्तित्व व्यक्तित्व रश्मि रथी के सभी पात्रों में जो कर्ण है यह आकर्षक व्यक्तित्व का स्वामी है। वह सूत पुत्र अवश्य है, पर फिर भी वह तेजस्वी और रूपवान है। रंगभूमि में कवि जब कर्ण पर लेखनी चलाता है तो फिर उसके सौंदर्य को इन शब्दों में उतारता है। उसके लेखक के शब्द क्या हैं? वह कर्तव्य है यह कि शूर जो चाहे कर सकता है, नियति भक्ति पर पुरुष पांव निज बल से घर सकता है। वह अपने पुरुषार्थ पर पूरा भरोसा करता है और यही कारण है कि वह युद्ध में मानवीय सहायता प्राप्त नहीं करता। अश्वसेन पांडवों का शत्रु रहा है, इसलिए वह कर्ण को सहायता देने के लिए आता है, पर कर्ण उसकी मदद लेने से इनकार कर देता है क्योंकि उसे अपने बल पर पूरा भरोसा होता है। दानवीर, दोस्तों कर्ण की जो दानवीरता है वो पूरे विश्व में व्याप्त है। उसकी दानवीरता और धर्म निष्ठा का प्रतिपादन करना भी कवि का मुख्य उद्देश्य रहा है। कवि ने उसे संसार का श्रेष्ठ दानी कहा है, कहीं उसे दान का अमोघ व्रतधारी कहा है, तो कहीं कहा है कि वह दलितों का दुख और दीनता को मिटाने वाला है, दुख हरता और दीनता को मिटाने वाला है। कहीं उसे धरती का कल्प वृक्ष कहा है। कवि उसकी दानवीरता की प्रशंसा करते हुए कहते हैं कि यह हो सकता है कि बादल कभी सागर से जल भरकर बिना बरसे वापस लौट जाएं, पर कर्ण के द्वार से कभी कोई खाली लौट जाए ऐसा संभव ही नहीं था। यानी कि कर्ण अपने द्वार पर भिक्षा मांगने आए हुए किसी भी भिक्षार्थी को खाली हाथ नहीं जाने देता था। दान लेने आने वाले को वह उत्साहित करता था और कहता था, जो चाहे लो, उसके पास से कोई खाली हाथ जाने वाला नहीं है। लेकिन दोस्तों, अपने इसी गुण के द्वारा वह अपनों द्वारा छला गया। अर्जुन के पिता इंद्र उसके उससे कवच कुंडल मांग कर ले जाते हैं। हम सभी जानते हैं कि कर्ण को जन्म के समय ही कवच और कुंडल उनको मिले थे, जो उनकी हर समय रक्षा करते थे। जब सभी उसकी अपनी और जब सभी उसको अपनी ओर नहीं कर पाते तो फिर कृष्ण कूटनीति का सहारा लेकर उसकी माता कुंती को उसके पास भेजते हैं और कुंती फिर उस पर अपना जो अस्त्र एक फेंकती है कि तू पांडवों का भरा बड़ा भाई है, इसलिए इस युद्ध में कौरवों की ओर से नहीं अपितु पांडवों की ओर से लड़। पर कर्ण उसकी इस बात को मानने से इनकार कर देता है और अंत में वह अपनी माँ को भी वो नहीं कर सकता, तो इसलिए वह कहता है कि अंत में उसकी माँ उसे कहती है कि मैं तो ये मानती थी कि तेरे द्वार से आज तक कोई खाली नहीं गया, पर आज मैं तेरी ही माता यहाँ से खाली हाथ लौट रही हूँ। पर कर्ण अपनी दानवीरता के कारण अपनी माँ को निराश नहीं लौटाता और उन्हें विश्वास दिलाता है कि मैं युद्ध में अर्जुन के सिवाय किसी को नहीं मारूंगा। अगर मैं युद्ध में मारा गया तो अर्जुन समेत पांचों पांडवों की माता रहोगी और भाग्यवश अर्जुन मारा गया तो मैं दुर्योधन को छोड़कर पांडवों के पास चला जाऊंगा। तुम पांचों पांडवों की माता हो और पांच पांडवों की माता ही रहोगी। और इसी वीरता के कारण कुंती अपने अन्य पुत्रों को उससे सुरक्षित करवा लेती है और कर्ण अपनी इस प्रतिज्ञा को निभाता भी है।
ये चार फूल हैं मोल किन्हीं कातर नयनों में पानी के। ये चार फूल प्रच्छन्न दान हैं किसी महाबल दानी के। इतना बड़ा दानवीर होता है दोस्तों कर्ण। अगली उसकी विशेषता है युद्धवीर। कर्ण अप्रितम शक्तिशाली है, उसके समक्ष अच्छे अच्छे वीर कांप जाते हैं। उस समय विश्व में अर्जुन के समान कोई शक्तिशाली वीर नहीं था और उसी वीर को कर्ण ने आकर ललकारा था। उसकी वीरता को तो अस्त्र शस्त्र के कौशल के धनु, धनी गुरु द्रोणाचार्य, कृपाचार्य श्री कृष्ण तक प्रशंसा करते हैं। सभी उसे कोई उसमें से उन्होंने किसी ने भी उसे प्रशिक्षित नहीं किया था, वह युद्ध वीरता स्वयं अर्जित करता है। परशुराम ने जो उसे सिखाया था वह तो उन्होंने श्राप देकर उससे वापस ले लिया था और उसकी युद्ध वीरता से घबराकर सभी उसे छलते हैं। उसके युद्ध के आरंभ होने से ही पांडव सेना त्राही त्राही कर उठती है। युद्ध भूमि में कर्ण को यह आभास हो जाता है कि उसकी मृत्यु निकट है और ऐसी स्थिति में यमराज को अपने पास देख कभी वह घबराता नहीं है, अपितु शत्रुओं को ललकार कर मार देना ही उचित समझता है। कर्ण की वीरता का एक पक्ष हमारे समक्ष जब आता है जब उसके रथ का पहिया रक्त के कीचड़ में फंस जाता है और अर्जुन उस समय निहत्थे कर्ण पर बाण बरसाता है, जिससे वह वीर गति को प्राप्त हो जाता है। यानी कि अर्जुन के छल कपट के कारण वह मारा जाता है, लेकिन वह अपना वादा नहीं तोड़ता अपनी माँ को दिया हुआ। उसकी इस अप्रितम वीरता का पाठक आभास ही कर पाते हैं। दोस्तों, कर्ण के चरित्र का एक दुर्बल पक्ष भी था, उसे भी हम जान लेते हैं। वह था, उस कवि ने उस ओर इशारा करते हुए कहा है कि उसका कोई भी विस्तृत विश्लेषण नहीं करता। वो पल क्या था जब द्रौपदी को निर्वसन किया जा रहा था, तब वहां कर्ण भी था। कर्ण ने उस बुरे काम का विरोध नहीं किया, लेकिन उसे यह भूल मृत्यु पर्यंत पीड़ा पहुंचाती रही और कर्ण के उज्जवल पक्ष में यह एक हल्का सा दाग रह गया था। तो दोस्तों, इस विवेचन से स्पष्ट है कि दिनकर ने कर्ण को एक उदात्त चरित्र के रूप में प्रस्तुत किया है। अपने अर्जित बल पर वह समाज की बुराइयों से टकराता है और समाज के सभी जरूरतमंदों का नेता बनकर खड़ा होता है, जिन्हें समाज सदैव दबाता आया है। तो दोस्तों, आज के अध्याय में हमने जाना कर्ण का चरित्र चित्रण, जो कि हमने रश्मि रथी खंड काव्य से लिया है। दोस्तों, हिंदी भाषा के और भी प्रमुख विषयों पर हम आगे के अध्याय में समय-समय पर चर्चा करते रहेंगे, लेकिन उनको सुनने के लिए आपको मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना होगा। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।